नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो हमने लास्ट क्लास में देखा था कि जो सॉलिड पोटेंसी है उसको लिक्विड पोटेंसी में हम लोग कन्वर्ट करने की बात कर रहे हैं, है ना। तो जो सॉलिड पोटेंसी है उसको लिक्विड पोटेंसी में कन्वर्ट करने के लिए हमने जो लास्ट क्लास में जो स्केल का यूज़ किया था वो Centesimal Scale का यूज़ करके हमने अपने डिस्कस किया था कि जो सॉलिड पोटेंसी है मीन्स थ्री सी को या थ्री सी एच को कैसे लिक्विड पोटेंसी में फोर सी में या फोर सी एच में कैसे कन्वर्ट करते हैं, वो मैंने आपको बताया। अब हम देखेंगे डेसिमल स्केल का यूज़ करके या अंडर डेसिमल स्केल हम लोग क्या करेंगे, जो सॉलिड पोटेंसी है उसको कैसे लिक्विड पोटेंसी में कन्वर्ट करते हैं, ठीक, वो हम लोग देखेंगे। डेसिमल स्केल का यूज़ करके हमें क्या करना है, सॉलिड जो सॉलिड पोटेंसी है उसे लिक्विड पोटेंसी में हमें क्या करना है, कन्वर्ट करना है। ये हमने देख रहे हैं। इसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना है कि हम डेसिमल स्केल में जो बन रही है ट्राइचुरेशन की प्रोसेस करके, ट्राइचुरेशन की प्रोसेस करके डेसिमल स्केल का यूज़ करके हम जो भी पोटेंसी बनाते हैं उसमें हर पोटेंसी को हम लिक्विड में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। हमें एक विशेष जो स्पेसिफिक पोटेंसी होती है उस पोटेंसी को ही हम लोग लिक्विड में कन्वर्ट करके आगे पोटेंसी बना सकते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ट्राइचुरेशन की प्रोसेस में डेसिमल स्केल यूज़ करके सिक्स एक्स, कौन सा एक्स, सिक्स एक्स, जनरली आपको क्या होना चाहिए, सिक्स एक्स ट्राइचुरेशन की प्रोसेस करके डेसिमल स्केल का यूज़ करके जब हम सिक्स एक्स पोटेंसी बना लेते हैं तो ये सॉलिड पोटेंसी होती है। इस सिक्स एक्स को हम लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि डेसिमल स्केल में, डेसिमल स्केल का यूज़ करके यदि मुझे लिक्विड मीडियम में लिक्विड पोटेंसी बनानी है तो मुझे सॉलिड जो या ट्राइचुरेशन की प्रोसेस में जो बना medicine है वो कौन से पावर का यूज़ करना है, सिक्स एक्स का यूज़ करना है, डेसिमल स्केल का ही होना चाहिए और वो कौन सा पावर होना चाहिए, सिक्स एक्स का होना चाहिए, ठीक है ना। फिर से बोल रहा हूँ मैं कि डेसिमल स्केल का यूज़ करके मुझे लिक्विड पोटेंसी बनानी है तो डेसिमल स्केल में लिक्विड पोटेंसी बनाने के लिए हमें कौन सा पोटेंसी चाहिए होता है, सिक्स एक्स पोटेंसी चाहिए होता है, जो काय में बना होगा, ट्राइचुरेशन की प्रोसेस से बना होगा और डेसिमल स्केल का यूज़ करके बना होगा, लेकिन पावर कौन सा होगा, सिक्स एक्स। इस सिक्स एक्स को ही हम लोग काय में कन्वर्ट कर सकते हैं, लिक्विड पोटेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कोई दूसरी पोटेंसी नहीं होती, इसको हम लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं। हमें यदि लिक्विड में कन्वर्ट करना है डेसिमल स्केल में बनी वाली कोई medicine को, तो हमें कौन सा पावर लेना पड़ेगा, one and only six X हमें लेना पड़ेगा। सिक्स पावर हो गई, एक्स क्या बता रहा है, डेसिमल स्केल में बनी हुई medicine, ठीक है ना। लेकिन ये सॉलिड medicine है, ट्राइचुरेशन बनाई गई है। इस सिक्स एक्स को हम लोग काय में कन्वर्ट कर सकते हैं, लिक्विड में। क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं कि भाई डेसिमल स्केल में बना जो medicine है कौन सा पावर है जिसको हम लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो डेसिमल स्केल में बना कौन सा पावर है, सिक्स एक्स, ठीक है ना। और ट्राइचुरेशन पावर है, ट्राइचुरेशन की प्रोसेस में बना हुआ है वो, ठीक है ना। तो उसे हम काय में कन्वर्ट कर सकते हैं, लिक्विड मीडियम में या लिक्विड पोटेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब वो कैसे करते हैं, क्या प्रोसेस है, वो मैं आपको बताता हूँ। जो हम लोग अंडर डेसिमल स्केल जो हम लोग सिक्स एक्स को लिक्विड मीडियम में कन्वर्ट कर रहे हैं, सिक्स एक्स को जो हम लिक्विड मीडियम में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ये लिक्विड में कन्वर्ट करने की जो प्रोसेस है, इससे जो पोटेंसी बनती है सिक्स एक्स से जब हम लोग medicine को लिक्विड मीडियम में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है ना, डेसिमल स्केल का यूज़ करके, तो इसमें जो नया पोटेंसी बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, एक और नाम होता है jumping potency. Most most IMP question है, ठीक है ना, Jumping Potency क्या बोलते हैं हम उसे, Jumping Potency. और एक और नाम होता है Fluxion potency, एक और नाम होता है Fluxion potency. Fluxion potency बोल दो या Jumping Potency बोल दो, या डेसिमल स्केल का यूज़ करके जो आपकी सॉलिड पोटेंसी है, जो सिक्स एक्स पोटेंसी है, उसे काय में कन्वर्ट करना है, लिक्विड मीडियम में। यदि कोई बोले सॉलिड पोटेंसी को डेसिमल स्केल के अंतर्गत सॉलिड पोटेंसी को लिक्विड में कन्वर्ट करना है, या हम Jumping Potency बोल दें या Fluxion potency बोल दें, तीनों एक ही है, तीनों में एक ही मेथड है, तीनों को हम एक ही चीज़ कहेंगे। यदि मैं Fluxion potency की बात कर रहा हूँ तो वो Jumping Potency की बात भी बोल रहा हूँ। एंड सॉलिड जो है डेसिमल स्केल में हम जो सॉलिड पोटेंसी है उसे लिक्विड में कन्वर्ट कर रहे हैं। एग्जैक्टली हम किसकी बात कर रहे हैं, सिक्स एक्स को डेसिमल स्केल से बनी जो सिक्स एक्स है उसी सिक्स एक्स को डेसिमल स्केल का उपयोग करके लिक्विड में बना रहे हैं। जो हमने सिक्स एक्स डेसिमल स्केल का उपयोग करके ट्राइचुरेशन की प्रोसेस में बनाया था हमने, उसी सिक्स एक्स को उसी सिक्स एक्स को सॉलिड पोटेंसी को हम काय में कन्वर्ट करेंगे, लिक्विड मीडियम में कन्वर्ट करेंगे। और लिक्विड मीडियम में जब कन्वर्ट करेंगे तो हमको फाइनली जो पोटेंसी मिलेगा that is called jumping potency. हम उसे क्या बोलेंगे, Jumping Potency बोल देंगे या Fluxion potency बोल देंगे। एग्जाम में आता है Jumping Potency नाम से क्वेश्चन, तब भी यही लिखना है, Fluxion potency नाम से आएगा तब भी आपको यही लिखना है, ठीक। तो ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, Jumping Potency, Fluxion potency इस नाम से कॉमनली आता है जब सिक्स एक्स को हम लोग काय में कन्वर्ट करते हैं, लिक्विड मीडियम में कन्वर्ट करते हैं। पता है मैंने, we can not convert every trituration इन लिक्विड मीडियम में बात की है अपन ने। एग्जैक्टली इस मीडियम में क्या होता है, सॉरी इस स्केल के अंतर्गत सिक्स एक्स सिक्स एक्स जो पोटेंसी है जो ट्राइचुरेशन की प्रोसेस से बनाई गई है डेसिमल स्केल का यूज़ करके, उस सिक्स एक्स पोटेंसी को हम काय में कन्वर्ट करते हैं, लिक्विड पोटेंसी में कन्वर्ट करते हैं। और एग्जैक्टली जो लिक्विड पोटेंसी में हम कन्वर्ट करते हैं सिक्स को, तो हमें फाइनली मिलती है वो एट एक्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको याद करना है कि जब भी हम सिक्स एक्स को, सॉलिड सिक्स एक्स को लिक्विड में पोटेंसी में कन्वर्ट करेंगे, लिक्विड नेक्स्ट पोटेंसी हम बनाएंगे, लिक्विड नेक्स्ट पोटेंसी बनाना चाहते हैं तो क्या बनेगी इससे, सिक्स से क्या बनेगी, हमेशा एट एक्स बनती है। तो सिक्स से सेवन ना बनकर डायरेक्ट क्या बन गई, एट बन गई। Due to this reason called jumping potency, due to this called fluxion potency. इस कारण से इसका नाम क्या रखा गया है, Jumping Potency रखा गया है, जो सिक्स से डायरेक्ट आठवें नंबर का पोटेंसी बना रहा है, एट पोटेंसी में बल्कि बनती है, ठीक है ना। आगे बोलेंगे रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट वही होगा ड्रग सब्सटेंस, ठीक है ना, किसका, सिक्स एक्स का। सिक्स एक्स हम लेंगे, ड्रग सब्सटेंस में क्या होगा, सिक्स एक्स लेंगे। ड्रग सब्सटेंस हमारे रूप हमारे पास क्या है, सिक्स एक्स है, जो कहाँ बना है, ट्राइचुरेशन से बना है, और कौन सी स्केल का यूज़ करके, डेसिमल स्केल का यूज़ करके बना है। उस ट्राइचुरेशन और डेसिमल स्केल के यूज़ से बना हुआ जो सिक्स एक्स है वो हम लेंगे, क्योंकि ये कैसा है, सॉलिड है। व्हीकल में हम यूज़ करेंगे अल्कोहल, कौन सा अल्कोहल यूज़ करेंगे, डाइल्यूट अल्कोहल यूज़ करते हैं, एंड प्यूरिफाइड वाटर यूज़ करेंगे। कौन सा वाटर यूज़ करेंगे, प्यूरिफाइड वाटर। दो इसमें इसमें भी दो टाइप के व्हीकल यूज़ होता है, अल्कोहल यूज़ होता है एंड प्यूरिफाइड वाटर यूज़ होता है। अल्कोहल कौन सा है, डाइल्यूट अल्कोहल है। आगे बात करेंगे क्लीन न्यू राउंड फाइल लेंगे हम लोग, जिसमें हमको medicine बनाना है उसकी बात कर रहे हैं। फिर न्यू वॉल्वेट कॉर्क लेंगे ताकि उस फाइल को प्रॉपरली हम क्या कर सक क्या कर सकें, क्लोज कर सकें tightly. And label paper, paste and pen लेंगे, क्योंकि जो फाइल हमने लिया है जिसमें हम पोटेंसी बना रहे हैं, नई पोटेंसी बना रहे हैं, कौन सी medicine के बना रहे हैं, वो प्रॉपरली हमको पेपर में लिखना होता है, पेपर में, और उसे हमें उसे पेस्ट करना होता है, इसलिए हमें पेपर, पेन और पेस्ट चाहिए होता है। आगे बात करेंगे प्रोसीजर। प्रोसीजर में क्या है, वन ग्रेन सिक्स एक्स ट्राइचुरेशन की प्रोसेस से जो है, जो बनाया गया सिक्स एक्स, उसका हम लोग क्या लेंगे, वन ग्रेन। तो सिक्स एक्स का ट्राइचुरेशन प्रोसेस में बना जो सिक्स एक्स है, जो सॉलिड पोटेंसी है सिक्स एक्स, उसका हम लोग क्या लेंगे, वन ग्रेन। क्या लेंगे, वन ग्रेन लेंगे। इस वन ग्रेन को हम लोग क्या करेंगे, पुट इनटू फाइल करेंगे, फाइल में हम डाल देंगे। ये मान लीजिए लाइक ऐसी ये फाइल है, ये मान लीजिए, इसमें हमने क्या किया, वन ग्रेन क्या कर दिया, वन ग्रेन हमने क्या डाल दिया, medicine डाल दिया। वन ग्रेन क्या करा, सिक्स एक्स का लिया। उसके बाद उसमें हम क्या करेंगे, फिफ्टी मिनिम्स फिफ्टी मिनिम्स क्या करेंगे, प्यूरिफाइड वाटर। हमने आ, दो टाइप के क्या लिए हैं इसमें, व्हीकल लिए हैं, तो हम लोग क्या करेंगे इसमें प्यूरिफाइड वाटर कितना डालेंगे हम लोग, फिफ्टी फिफ्टी मिनिम्स डालेंगे, ठीक है ना। और उसके बाद ये हम लोग क्या कर देंगे, फिफ्टी मिनिम्स क्या ऐड कर देंगे, प्यूरिफाइड वाटर ऐड कर देंगे। उसके बाद इसको प्रॉपरली मिक्स करेंगे और जो प्यूरिफाइड वाटर में हम जो medicine डालें हमने वन ग्रेन, उसे प्रॉपरली क्या करेंगे, डिज़ोल्व करेंगे। डिज़ोल्व करने के बाद उसमें हम लोग क्या करेंगे, फिफ्टी मिनिम्स क्या करेंगे, डाइल्यूट अल्कोहल ऐड कर देंगे। क्या ऐड कर देंगे, फिफ्टी मिनिम्स क्या ऐड कर देंगे, डाइल्यूट अल्कोहल ऐड कर देंगे। और डाइल्यूट अल्कोहल इसमें हम ऐड कर देंगे कितना, फिफ्टी मिनिम्स क्या करेंगे, डाइल्यूट अल्कोहल ऐड कर देंगे। और फाइल को पूरा उसके नेक तक नहीं भरेंगे, थोड़ा उसमें स्पेस रखेंगे, टू थर्ड स्पेस खाली रखेंगे हम लोग, ठीक है ना। इतना स्पेस हमको खाली रखना है फाइल का। क्यों रखना है, क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, सक्शन की प्रोसेस के लिए या इफेक्टिव फ्रिक्शन की प्रोसेस के लिए। जब हम सक्शन की प्रोसेस करते हैं तो जो फ्रिक्शन हमको प्रोड्यूस करना है, उसमें हमको जो फ्रिक्शन प्रोड्यूस करना है, वो फ्रिक्शन को प्रोड्यूस करने के लिए, उसके इफेक्ट को अच्छे से करने के लिए वो स्पेस हमको चाहिए होता है। तो हमने क्या लिया, वन ग्रेन क्या लिया, सिक्स एक्स लिया, उसको एक फाइल में डाल दिया। फिर उन्हें उसे में क्या मिलाया, प्यूरिफाइड वाटर मिलाया, कितना, फिफ्टी मिनिम्स मिलाया, उसे प्रॉपर डिसॉल्व कर दिया। फिर उसमें हमने क्या किया, फिफ्टी मिनिम्स फिर अगेन क्या मिलाया, इसमें डाइल्यूट अल्कोहल मिलाया। और मिलाने के बाद उस जो फाइल है उसे टाइटली कैसे कर देते हैं हम लोग, टाइटली कॉर्क से क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे। और क्लोज करने के बाद फिर क्या करेंगे, बॉटम ऑफ फाइल, फाइल के बॉटम को क्या करेंगे, क्या करेंगे, प्लेस करेंगे on little finger of right hand. ठीक, कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली। ये समझ लीजिए हमारे पास फाइल है, ठीक है ना। इसमें मैंने क्या किया, वन ग्रेन डाल दिया सिक्स एक्स, फिर मैंने क्या किया, फिफ्टी मिनिम्स क्या डाल दिया प्यूरिफाइड वाटर, फिर मैंने क्या करा, फिफ्टी मिनिम्स क्या डाल दिया अल्कोहल। और ये जो इसको मान लीजिए आप कॉर्क, ये मैंने कॉर्क लगा दी इस पर। कॉर्क लगाने के बाद टाइटली कॉर्क लगा दी। उसके बाद मैं क्या बोल रहा हूँ, बॉटम ऑफ फाइल, ये फाइल है, ये इसका बॉटम है, इसे मैं क्या करूँगा, लिटिल फिंगर से क्या करूँगा, ऐसे होल्ड करूँगा लिटिल फिंगर से, and thumb of same hand, इसी राइट हैंड का जो थंब है उसे कहाँ रखूँगा, should be placed on cork, cork पे मैं ऐसे रख दूंगा।
जो लिटिल फिंगर है वो कहाँ पर आ गई, बेस में आ गई, और जो थंब है राइट हैंड का वो कहाँ पर आ गया, कॉर्क पे आ गया। और इसको अच्छे से होल्ड करना है, ठीक है ना। फाइल को शुड बी टाइटली होल्ड करना है, ठीक है ना। Bottom of file placed on the little finger of right hand, बताया मैंने आपको। थंब को उसी, उसी हाथ के थंब को कहाँ रखना है, हमको कॉर्क पे रखना है, और फाइल को टाइटली क्या करना है, होल्ड करके रखना है। एंड क्या करना है मुझे फिर टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक, फिर मुझे क्या देना है, टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक देना है। टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक दूंगा मैं, कैसे, ये मैंने रखा, ठीक है ना। और ये मैं क्या करूँगा, टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक दूंगा, कैसे, ये, और ये लेफ्ट हैंड पे ये टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक मैं ऐसे दूंगा ये। तो टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक कहाँ देना है, give to the file on the palm of left hand, left hand के जो पाम है उस पर देंगे। तो ये ऐसा मैं टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक दूंगा ये, लेकिन ये जो स्ट्रोक दे रहा हूँ ये प्रॉपर एक फोर्स के साथ, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ के साथ जाना चाहिए, ठीक है ना। तो टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक देने के बाद जो medicine बनेगी उसे हम क्या बोलेंगे, एट एक्स। जो पोटेंसी बनेगी हम उसे क्या बोलेंगे, एट एक्स। फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। मैंने एक फ़ाइल ली, फाइल में क्या किया, आ, वन ग्रैंड क्या ले लिया मैंने, इसमें सिक्स एक्स ले लिया, फिफ्टी मिनिम्स प्यूरीफाइड वाटर, फिफ्टी मिनिम्स क्या कर लिया मैंने इसमें डाइल्यूट अल्कोहल, कॉर्क को टाइटली मैंने क्लोज़ कर दिया। उसके बाद राइट हैंड का जो लिटिल फिंगर है बेस में रख दिया और जो थंब है कॉर्क पे रख दिया। और उसके बाद इसे मैं क्या करूँगा, लेफ्ट हैंड पे, लेफ्ट हैंड पे क्या करूँगा, पाम में टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक दूंगा, ऐसे टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक ये कॉर्क वाला पार्ट नीचे आता है, टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक दूंगा। और ये इक्वल स्ट्रेंथ में, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ में होना चाहिए, जर्क के साथ होना चाहिए। और टेन डाउनवर्ड स्ट्रोक देना यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ में, एक जैसे स्ट्रेंथ के होना चाहिए। और फाइनली हमको जो medicine बन के मिलेगी हम उसे क्या बोल देंगे, एट एक्स बोल देंगे, ठीक है ना। अब हमने क्या लिया था, सिक्स एक्स लिया था, वो काय में कन्वर्ट हो गई, एट एक्स में कन्वर्ट हो गई। ये जो सिक्स एक्स है जो एट एक्स में कन्वर्ट हुई है उसका कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ कॉन्सेप्ट ये बताया गया है कि seven X potency can not be prepared according to decimal scale. Decimal scale के अकॉर्डिंग जो सेवन एक्स कभी नहीं बनती है, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग ये टेन होता है, वन रेशियो नाइन मतलब टेन हो गया, ये कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है ना। डेसी, डेसिमल स्केल का जो कॉन्सेप्ट है वन रेशियो नाइन मतलब टेन ही हो गया। लेकिन हम इस प्रोसेस में क्या कर रहे हैं, फिफ्टी मिनिम्स क्या ले रहे हैं, प्यूरीफाइड वाटर ले रहे हैं, और फिफ्टी मिनिम्स क्या ले रहे हैं, डाइल्यूट अल्कोहल ले रहे हैं। फिफ्टी प्लस फिफ्टी क्या हो गया, हंड्रेड हो गया। फिफ्टी प्लस फिफ्टी क्या हो गया, हंड्रेड हो गया। मतलब क्या हो गया, टेन इंटू टेन करेंगे तब भी क्या होगा, हंड्रेड आएगा। तो इसके अकॉर्डिंग ये बोला जाता है कि जो हमने फिफ्टी फिफ्टी मतलब हंड्रेड मिनिम्स जो डाला है, क्या व्हीकल डाला है जिसमें फिफ्टी मिनिम्स क्या है, प्यूरीफाइड वाटर, फिफ्टी मिनिम्स क्या है, डाइल्यूट अल्कोहल, टोटल कितना हो गया, हंड्रेड मिनिम्स हो गया। इसका मतलब है इसके पास ten into ten is equal to hundred हो गया, ये कॉन्सेप्ट माना जाता है। तो ड्यू टू दिस रीज़न यहाँ देखा गया है कि one part of six x into ten करेंगे तो क्या बनेगा, सेवन, क्योंकि जो टेन मिनिम्स है वो क्या किसको फॉलो करता है, वन रेशियो नाइन, क्योंकि जो टेन मिनिम्स है वो क्या किसको फॉलो करता है, वन रेशियो नाइन को फॉलो कर रहा है। वन रेशियो नाइन मतलब कितना हो गया, इज इक्वल टू टेन हो गया। तो इसमें दो टेन है, तो यदि मतलब जो हम इसमें जो व्हीकल ले रहे हैं वो व्हीकल में क्या है, डबल टेन यूज़ हो रहे हैं कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग। इस कारण से डबल टेन होने के कारण क्या हो रहा है, डबल टेन होने के कारण क्या होगा, वो दो पोटेंसी बना देगा, ठीक है ना। तो one part of six x लेंगे, टेन मिनिमम का होगा तो सेवन एक्स बनेगा, लेकिन, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, दो टेन है, due to but we are taking two ten, ten into ten, ठीक है, minims, due to one more potency will increase. इस कारण से क्या होगा, एक और पोटेंसी वहाँ बन जाती है और वो कौन सी होती है, एट एक्स होती है। तो सेवन एक्स नहीं बनती है, डायरेक्ट एट एक्स बनती है। सेवन एक्स इसलिए नहीं बनती है क्योंकि यदि सेवन एक्स बनाना मुझे डेसिमल स्केल में तो उसमें मुझे सिंगल टेन चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो क्या है, हंड्रेड है इंटू टेन इंटू टेन मतलब हंड्रेड मतलब डबल टेन है इसमें। तो ये कॉन्सेप्ट को मानते हुए जो है डबल टेन होने के कारण सिक्स से पहले सेवन बन जाती है, सेवन से फिर क्या बन जाती है, वहीं के वहीं एट बन जाती है ड्यू टू डबल टेन, ठीक है ना। तो ये कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए, ये कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा जब ये एग्जाम में आता है। तो इस कॉन्सेप्ट को एक बार और देखते हैं अपन लोग। सेवन एक्स पोटेंसी नहीं बनती है, क्यों नहीं बनती है, क्या कैन नॉट बी प्रिपेयर्ड, क्यों, अकॉर्डिंग टू डेसिमल स्केल, ठीक है ना। यदि हम डेसिमल स्केल यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सेवन एक्स नहीं बन सकती है। क्यों नहीं बन सकती है, क्योंकि इस प्रोसेस में हम लोग क्या कर रहे हैं, फिफ्टी मिनिम्स ले रहे हैं प्यूरीफाइड वाटर, फिफ्टी मिनिम्स क्या ले रहे हैं हम लोग, डिस्टिल सॉरी डायल्यूट अल्कोहल ले रहे हैं। दोनों मिला के कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। हंड्रेड को इंटू हंड्रेड को हम लोग ऐसा मानते हैं टेन एक्स, टेन इंटू टेन मतलब हंड्रेड हो गया। तो मतलब ये माना जाता है कि इसमें डबल टेन है, इससे माना जाता है कि दो टेन है, और ये दो टेन जो होते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं दो पोटेंसी को बनाने के लिए। तो सिक्स एक टेन जो होगा सिक्स को सेवन में कन्वर्ट करेगा, और जो एक टेन होगा वो सेवन को में कन्वर्ट कर देगा, एट में कन्वर्ट कर देगा। Due to this reason, due to दो टेन के कारण क्या होगा, यहाँ पर हमें क्या मिलती है, एट एक्स हमको मिलके बन के तैयार मिलेगी। तो ये डेसिमल स्केल में या डेसिमल स्केल का यूज़ करके जब हम सॉलिड सिक्स एक्स को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं तो हमेशा हमें क्या मिलता है, एट एक्स मिलता है। ये हमेशा याद रखना है, जब कभी भी सॉलिड सिक्स एक्स को हम लिक्विड पोटेंसी में कन्वर्ट करेंगे तो वो हमेशा हमें क्या मिलेगा, लिक्विड में आ, क्या मिलेगा, एट एक्स मिलेगा, सेवन नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें क्या किया गया है, दो टेन आ रहे हैं, क्योंकि हंड्रेड क्या है, इसमें हंड्रेड मिनिम्स होता है, फिफ्टी अल्कोहल वाला, फिफ्टी होता है आपका प्यूरिफाइड वाटर वाला, ठीक है ना। तो हमको फाइनली क्या मिलती है, एट एक्स मिलती है। ड्यू टू दिस रीजन से हम क्या बोलते हैं, Fluxion potency भी बोलते हैं, और एक और नाम इसका होता है Jumping potency. Jumping potency exam में आएगा तब भी ये लिखना है, Fluxion potency आएगा तब भी ये लिखना है। एंड जब आप क्या बोलोगे सॉलिड पोटेंसी को लिक्विड में कन्वर्ट करना है डेसिमल स्केल का यूज़ करके तब भी ये लिखोगे, या सिक्स एक्स को लिक्विड में कन्वर्ट करना है तब भी आपको ये लिखना है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है Jumping Potency, Fluxion potency या सॉलिड पोटेंसी सिक्स एक्स को काय में कन्वर्ट करना है, लिक्विड पावर में कन्वर्ट करने का। ठीक है, यदि कोई कन्फ्यूजन होता है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स पे आ, कमेंट करें, तो मैं उसको फिर और कुछ उसमें अपडेट करके मैं आपको बता सकता हूँ। ठीक है, जो भी क्वेश्चन हो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कर सकते हैं।